Praise the Lord, hallelujah. सब लोग कैसे हैं? परमेश्वर आप सबों को बहुत ऐसे आशीष करे। एक और नया वीडियो में बहुत खुशी के साथ आप सबको स्वागत करता हूं। आप सबका स्वागत है मेरे प्रियो। हम लोग लगातार दस विपत्तियों के बारे में हम लोग ध्यान करते आ रहे हैं। पहला विपत्ति, दूसरा विपत्ति हम लोग बता दिया है और आज हम लोग ध्यान करने जा रहे हैं तीसरा विपत्ति। तो परमेश्वर इस तीसरा विपत्ति को क्यों लेके आए? और हम लोग पहले बता दिया ना, दस विपत्तियां परमेश्वर लाए। क्यों द, क्यों सिर्फ दस विपत्ति लाए? क्योंकि आ, मिस्र देश के लोग, उनके बहुत सारे देवी देवता थे, लेकिन उनमें से प्रधान देवी देवता जो थे वो दस थे। और इज़राइल लोग शुरू शुरू में वो प्रभु पर विश्वास किया था, उनको परमेश्वर के बारे में इतना मालूम नहीं था। तब परमेश्वर अपना सामर्थ्य इस्राएल लोगों को दिखाना चाह रहा था, क्योंकि आगे चल के उनको वहां से बाहर निकाल के आएंगे, परमेश्वर बाहर निकाल के ले आएंगे, उसके बाद उनको दस आज्ञा देंगे। तो इस दस आज्ञा देने से पहले परमेश्वर उनको ये दिखाना चाह रहा था कि मैं कितना बड़ा हूँ, मेरा सामर्थ्य इस्राएल लोग जानेंगे। ऐसे प्रभु अपना सामर्थ्य इस्राएल लोगों को प्रचा प्रकट करना चाह रहा था। और इसीलिए परमेश्वर हारून के हृदय को कठोर किया ताकि वो उनको जाने नहीं देगा, तब प्रभु अपना सामर्थ्य वहां पर दिखा सकेंगे। ऐसे परमेश्वर अपने लोगों को अपना ताकत दिखाया, अपना सामर्थ्य दिखाया। मैं प्र, प्र, मतलब प्रभु इज़राइल लोगों को दिखाया कि वो प्रभु इज़राइल लोगों के लिए क्या क्या कर सकता है। तो उसके बाद जब प्रभु उनको आज्ञा देगा, तुम मुझे छोड़ तुम्हें और कोई ईश्वर नहीं होना है, तो इज़राइल लोगों को मालूम होगा ना, हमारा परमेश्वर बहुत बड़ा है, इसीलिए हम हमारे परमेश्वर को मानना है, उसको छोड़ और किसी को नहीं मानना है। अगर कुछ भी किए बिना, अपना सामर्थ्य दिखाए बिना प्रभु अगर कह दे तो मुझे छोड़ और कोई ईश्वर तुम्हें नहीं होना है, तो इज़राइल लोगों को उतना उतना एक इफेक्टिव नहीं होगा। इसीलिए अपना सारा ताकत सामर्थ्य दिखाने के बाद प्रभु ने कहा कि मुझे छोड़ तुम्हें और दूसरा ईश्वर नहीं होना है। वो दस आज्ञाएं प्रभु ने दिया। तो आज हम देखेंगे तीसरा विपत्ति, निर्गमन उसका आठ अध्याय उसका सोलह वचन। निर्गमन आठ का सोलह।
फिर यहोवा ने मूसा से कहा, हारून को आज्ञा दे, तू अपनी लाठी बढ़ाकर भूमि की धूल पर मार, जिससे वह मिस्र देश भर में कुटकियाँ बन जाए। कुटकियों के झुंड। आ, ये तीसरा विपत्ति जो है, परमेश्वर बहुत सारे आ, कुटकियाँ मिस्र देश में लेके आए। देखिए, मिस्र देश में ज़्यादा बारिश नहीं होता है, तो बारिश नहीं होने के कारण वहाँ पर ज़्यादा धूप होने के कारण जब वहाँ पर बहुत ये हवा आता था, विंड विंड आता था, और उस विंड के साथ जो धूल है ना, वो धूल भी उड़ के आता था। और जहाँ जो भी वो खेती बाड़ी डाले हैं ना, जो भी पेड़ पौधा है, उसके ऊपर वो धूल बैठकर वो पेड़ पौधा को बढ़ने नहीं देता था, ग्रो होने नहीं देता था। मतलब वो बढ़ के फल देने के लिए उनको रोकता था वो धूल। ज़्यादा विंड आके, वो विंड के साथ वो धूल आके उस पेड़ पौधों पर बैठने के कारण वो बढ़ नहीं पाता था और फल नहीं दे पाता था। इसीलिए वो लोग मिस्र देश के लोग एक देवता को पूजा करते थे, वो है ये कुट कुटकियों को, कुटकी देवता को वो लोग पूजा करते थे, ताकि उनका विश्वास ये था कि ये कुटकी देवता जो है ये हवा को और पेड़ पौधा को नियंत्रण करेगा और इनको कंट्रोल करके लोगों का जीवन को सरल रीति से चलने में मदद करेगा। तो ये परमेश्वर क्या, परमेश्वर ने क्या किया, उसी कुटकियों को इतना सारा भेजा, जो जमीन के ऊपर जो धूल था ना, वो सब प्रभु ने धूल ये कुटकियां बना दिया। और यहाँ पर एक वचन हम देखते हैं, सत्रह वचन आखिरी में, और उन्होंने वैसा ही किया, अर्थात हारून ने लाठी को ले हाथ बढ़ाकर भूमि की धूल पर मारा, तब मनुष्य और पशु दोनों पर कुटकियां हो गई, वरन सारे मिस्र देश में भूमि की धूल कुटकियां बन बन गई। हालेलुया। यहाँ पर लिखा है, तब मनुष्य और पशु दोनों पर कुटकियां हो गई, वरन सारे मिस्र देश में भूमि की धूल, वरन सारे मिस्र देश में भूमि की धूल कुटकियां बन गई। लोग परेशान हो गया उससे, लोगों पर पशु पर कुटकियां बन गई।
मनुष्य और पशु दोनों पर कुटकियां हो गई। इससे लोग बहुत परेशान हो गए। उन्नीसवां वचन में हम लोग देखेंगे, तब जादूगरों ने राजा से कहते हैं, फिरौन राजा से कहते हैं, उन्नीस वचन निर्गमन आठ का उन्नीस, तब जादूगरों ने फिरौन से कहा, यह तो परमेश्वर के हाथ का काम है। तो भी यहोवा के कहने के अनुसार फिरौन का मन कठोर होता गया और उसने मूसा और हारून की बात न मानी। देखिए वचन साफ साफ बता रहा है, तब जादूगरों ने फिरौन से कहा, यह तो परमेश्वर के हाथ का काम है। ये जो भी ये काम हो रहा है ना, ये परमेश्वर के द्वारा हो रहा है, परमेश्वर के हाथों का काम है। हालेलुया। मेरे प्रियो, यहाँ पर जिसको वो मिस्र देश के लोग देवता करके मानते थे कि वो हवा के ऊपर और पेड़ पौधों के ऊपर कंट्रोल करेगा, नियंत्रण करके पेड़ पौधा नष्ट होने से बचाएगा, यानी उसका फसल अच्छा से आने में मदद करेगा और धू हवा को कंट्रोल करेगा, इसलिए वो उस कुटकी देवता को वो लोग मानते थे। वो भी एक प्रधान देवता था उनके लिए। इसलिए परमेश्वर ने क्या किया, उसको इतना लेके आया, बहुत सारा उनको नुकसान हुआ। तो परमेश्वर उस कुटकी देवता को भी हरा के अपने लोगों को अपना सामर्थ्य को दिखाया। तब और देखिए, इज़राइल लोग जो जिस जिस एरिया में इज़राइल लोग आ, जिस एरिया में इज़राइल लोग रहते थे वहां पर कुछ भी नहीं हुआ, कुछ नुकसान नहीं हुआ, क्योंकि परमेश्वर उनके साथ थे, परमेश्वर उनको बचा रहे थे। और परमेश्वर इज़राइल लोगों को ये मैसेज दिया, देखो मैं तुम्हें रक्षा कर सकता हूँ, मैं मैं तुम्हें आ, तो मैं तुम्हें प्रोटेक्शन दे सकता हूँ। और मिस्र देश के उस देवता को हरा के परमेश्वर ने दिखाया कि मैं इससे भी बड़ा हूँ, मैं सर्वशक्तिमान हूँ, मैं सबसे बड़ा हूँ करके प्रभु वहां पर इज़राइल लोगों को मैसेज दे रहा है। और तब इज़राइल लोग जान गया, वाह, हमारा परमेश्वर तो इस कुटकी देवताओं से, इस कुटकी देवता से भी बहुत बड़ा है, इसको हरा दिया मेरा परमेश्वर करके इज़राइल लोग बहुत खुश हुआ। और धीरे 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 वो अपने परमेश्वर की ताकत सामर्थ्य को जानने लगे। हालेलुया। मेरे प्रियो, इस वचन से आपको ये समझ में आया है करके मैं विश्वास करता हूँ। हमारा परमेश्वर सबसे बड़ा है। आ, ये दस जो प्रधान देवी देवता थे उनको परमेश्वर हरा के अपने लोगों को वहां से निकाल के ले आते हैं। उसके बाद दस आज्ञा देते हैं। और भी आगे बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीजें हैं, मैं एक एक करके बताऊंगा। अगर एक ही वीडियो में सब बता देंगे ना, बहुत बड़ा वीडियो हो जाएगा। तो आ, अब मैं छोटा-छोटा वीडियो करके पार्ट वाइज पार्ट वाइज बना रहा हूँ। ये तीसरा पार्ट है। अगर आप पहला और दूसरा पार्ट नहीं देखा है तो ज़रूर मैं आई बटन में मैं दे दे रहा हूँ, ज़रूर आप जाके देखिएगा। आ, आपको बहुत एक ब्लेसिंग मैसेज होगा वो, काफ़ी चीज़ आप जान पाएंगे। हमारा परमेश्वर कितना सामर्थ्य है वो भी आप जान पाएंगे। प्रभु इस वचन के द्वारा आप सबको ब्लेस करें। एक जल्दी से पार्ट फोर, चौथा पार्ट हम लेके आएंगे, उसमें चौथा विपत्ति के बारे में हम लोग डिटेल से ध्यान करेंगे। अगर आपको भी कुछ जानना है बाइबल के बारे में, आप कमेंट में लिख सकते हैं। जितना मैं जान सकता हूँ, जितना मैं जानता हूँ वो मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा। मैं तो ज़्यादा नहीं जानता हूँ, मैं जो जानता हूँ ना उसको मैं आपको समझाने की मैं कोशिश करूँगा। और मैं और भी स्टडी करके मैं इस चैनल के माध्यम से आप तक मैं आपका आंसर पहुंचाने की कोशिश करूंगा। प्रभु आप सबों को बहुत ऐसे आशीष करे। एक छोटी सी दुआ करें। स्वर्गीय पिता, धन्यवाद करते हैं इस सुंदर समय के लिए जो मेरे भाई बहन इंटरेस्ट के साथ लगातार आपका वचन सुनते हैं, उन सबको ब्लेस करना प्रभु जी। परमेश्वर आगे चल के भी और भी कई काफ़ी सारी चीज़ें हम बाइबल से जान सके और प्रभु मुझे भी मदद कर, इस्तेमाल कर, मेरे होठों में आपका पवित्र वचनों को डाल प्रभु जी। हमारे बाइबल स्टडी आपको खुश, आपको पसंद होने पाए और आपकी इच्छा के अनुसार हम लोग ध्यान करने पाए। प्रभु हमें गाइड कर, अगुवाई कर। जो भी मेरे भाई बहन इस वीडियो में जुड़े हैं सबों को ब्लेस कर, यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन। प्रभु आप सबको बहुत ऐसे आशीष करे। God bless you.